वेश्विक महामारी कोरोना ने जहां एक दूसरे को अलग अलग कर दिया है वहीं कुछ लोग इस समय नेकी करने में लगे हैं ऐसे ही सोलन के होटल व्यवसाई सुरेंद्र वर्मा है सुरेंद्र वर्मा ने सोलन में कुरोना पीडितों की सिवा के लिए निशुल्व क खाने की व्यवस्था की है सोलन की कुरोना मरीजों को वो अपने होटल पेरागौन से खाना उपलब्धि करवा रहे हैं सोलन के होटल व्यवसाई सुरेंद्र वर्मा सोलन में कोरोना मरीजों को अपने होटल से खाना उपलब्धिक करवा रहे हैं सुरेंद्र वर्मा का कहना है कि पहले दिन उन्होंने करीब साथ कोरोना संक्रमितों को खाना भीजा उन्होंने कहा कि उन्हें ये पता चला है कि कई लोग ऐसे हैं जिनके घर में कोई भी खाना बनाने वाला नहीं है। कहीं पर ग्रहनी संक्रमित है तो कोई पूरा परिवार ही संक्रमित है। बच्चे खाना नहीं बना सकते। इसलिए उन्होंने इस कारे को शुरू किया है। और वे लोगों को घर तक खाना मुहया करवा रह होटल पेरागोन की मालिक सुरेंद्र वर्मा ने बताया कि इस महामारी ने बहुत कुछ बदला है उन्हें सोचा कि कोई भी महामारी की कारण पॉष्टिक भोजन से वंचित ना रहे इसलिए उन्होंने इस मुहिम को शुरू किया उन्हें इस नेक कारे को करने से सुकून मिल जो भी कोविट पॉजिटिव सुरून में लोग हैं जिनके घरों में खाना बनाने में समस्य आ रही है दिक्कद आ रही है कुछ गर ऐसे हैं कि जहां पर गर के लगबक सारे ही मेंबर पॉजिटिव हो गए हैं उसके लिए हमने फ्री लंच और डिनर की एक सुविदा शुर अपना फोन नमबर अपनी रिपोर्ट और लोकेशन या एड्रेस शेयर करेगा उसके घर पे हम हाईजीनिक फूट न्यूटिशन फूट उसके घर में पहुचाने का प्रियास कर रहे हैं जैसे कि आपको मालूम है इस कोरोना काल में होटल इंडस्ट्री में कोई भी कारोब नहीं है हमारा भी यहां दिल नहीं लगता हमारे स्टाफ का भी कुछ दिल नहीं लगता तो हमारे स्टाफ के साथ मिलके हमने एक मुहीम चलाई है कि हम यहां पर यहां के सोलन के होटल पैरागोन के द्वारा हाइजेनिक फूट लोगों के घर तक पहुंचाएंगे देखें सोलन में जो है कि हर साल लंगर बंडारे बहुत सारे लोग लगाते हैं जैसे कि हम कई बार हर मुम्मेंट वे जैसे माता रानी का मेला होता है तो उस पर लगाते हैं तो इस बार मुझे मालूम है पिछले साल भी मेला नहीं हुआ तो हमारी ये कोशिश है कि जो भी जुरूरतमन लोग है उनके घर पे खाना पुज़ूर पहुंच जाए